हेलो दोस्तों, नमस्कार। mera naam hai rajesh और आप देख रहे हैं rktull channel. दोस्तों, आपके मन में वैक्सीनेटर और सहायक के लेके डाउट चल रहा है, तो आज लिस्ट मेरे हाथों में है। क्या है, कैसे है, किस तरह से ट्रेनिंग लेना है, क्या करना है, कुछ नया अपडेट आए हुए हैं, मैं आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, तो इस वीडियो को आप बड़े ही ध्यान से, इत्मीनान से और लास्ट तक देखिएगा, ताकि आपको मैं पूरा समझा सकूं और आप समझ सकें। ठीक है, बीच में स्किप मत कीजिएगा, हो सकता है कि आप कुछ मिस्टेक कर देंगे। अगर आप फार्म भरने वाले हैं या भर चुके हैं या आपका वैक्सीनेटर में या सहायक में हो चुका है, तो ये सारी बात आपके लिए ज़रूरी है। ये वीडियो मैं सुबह शूट कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं कि अभी वैसा ही बुरा हाल है और इसी समय आपको मैं बताने का प्रयास कर रहा हूँ। तो चलिए बिना कोई देरी किए हुए स्टार्ट करते हैं। आपके कुछ सवाल हैं और क्या है, मैं आज सब कुछ क्लियर करूंगा, तो आप ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले एक लड़का ने मुझे क्वेश्चन किया है कि सर ट्रेनिंग कहाँ से लें, सर मेरा वैक्सीनेटर में हो चुका है और ट्रेनिंग कहाँ से लें। और जिसका नहीं हुआ है वो वीडियो कट मत कीजिएगा, उसके बारे में भी मैं बताऊंगा क्या क्या कैसे करना होगा। ठीक है, ट्रेनिंग कहाँ से लें। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपका वैक्सीनेटर में हो चुका है या सहायक में हो चुका है तो उसके लिए बहुत बहुत बधाई हो आपको। और रही बात ट्रेनिंग की, तो ट्रेनिंग आपके जो अधिकारी हैं पशु विभाग के जो डॉक्टर हैं, आप उनसे संपर्क कीजिए। ठीक है, और वो आपको ट्रेनिंग देंगे। ट्रेनिंग क्या करना है, टीका लगाना है, सुई लगाना है जानवरों को, तो वो आपको सब कुछ क्लियर अच्छी तरह से बता देंगे। ये आपका क्वेश्चन यहीं पे ख़त्म हो जाता है। दूसरा लड़का है, वो पूछता है सर मैं गांव में या शहर में हूँ, मैं गांव से करूँ या शहर से करूँ। तो दोस्त मेरे, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप गांव से हो चाहे शहर से हो, जहाँ भी जानवर रहते हैं, वो आपका गांव होगा या शहर होगा, इलाका हो, कुछ भी होगा, तो वहाँ पे आप कर सकते हो, उसमें कोई डाउट नहीं है। क्योंकि ये पशु के लिए ही है, क्योंकि आदमी के लिए नहीं, ये पशु के लिए, पशु विभाग के तरफ से ये वैकेंसी है और पशु विभाग में आदमी रखे जाएंगे। ठीक है, और पशु विभाग के जो डॉक्टर लोग हैं उनसे आप संपर्क कीजिएगा, वही आपको आ, उनसे संपर्क से ही होगा। ठीक है, ये अकेले नहीं हो सकता कि आप कुछ कर लेंगे जहाँ मर्जी तहाँ, ऐसा कुछ नहीं है। आप उनसे संपर्क बनाइए और संपर्क बना के आप आप लग सकते हैं, गांव हो या चाहे शहर हो, आप उसका डाउट आपका क्लियर हो गया। तीसरा लड़का क्वेश्चन किया है कि सर एज कितनी होनी चाहिए। मेरे मित्र, मैं आपको बता, पहले भी अपने वीडियो में बता चुका हूँ कि एज जो है वो आपको 18 से और 40-50 के बीच में होनी चाहिए, ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और कम भी नहीं होनी चाहिए। तो ये भी आपका सवाल यहीं पे ख़त्म हो जाता है। और एक है वो पूछता है कि आधार कार्ड लगेगा या नहीं और कहाँ कहीं का भी आधार कार्ड दे सकते हैं। नहीं दोस्त, आपका जो आधार कार्ड है लगेगा और उसके साथ साथ वैक्सीनेटर वाला जो फार्म है वो लगेगा। उस पर ग्राम प्रधान और जो क्या नाम है उनका, सेक्रेटरी का, वहाँ पे साइन और मुहर दोनों होगा उस फार्म पे। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए ये आप देख रहे हैं, जैसे प्रधान और सेक्रेटरी जी का साइन हुआ है तो ठीक इस तरीके से वह उस पर साइन भी होगा। और तब जाके वो पशु विभाग जो आपके नज़दीकी पशु विभाग के डॉक्टर हैं उनके पास जमा होगा और फिर वो डिसाइड करेंगे कि आपको रखना है या नहीं रखना है, क्या करना है, कैसे करना है। ठीक है। और आपका जो पांचवा सवाल है वो पूछे हैं कि सर फार्म कहाँ मिलेगा। बिल्कुल गुड सवाल है, बिल्कुल अच्छा सवाल है कि सर फार्म कहाँ मिलेगा। तो दोस्त ये डॉक्टर के पास तो नहीं मिलेगा, वहाँ पे नज़दीकी कहीं भी दुकान होंगे जहाँ पे फार्म वगैरह मिलते होंगे, जहाँ पे लोग अप्लाई करते हैं, फार्म जमा होता है, वहाँ पे आप संपर्क कीजिएगा और वहाँ पे बोलेगा वैक्सीनेटर वाला फार्म चाहिए, वो मिल जाएगा। और यूपी में ही भर्ती है, बाकी और जगह तो नहीं है। जितने भी उत्तर प्रदेश के लोग हैं गांव में जो वैक्सीनेटर में इंटरेस्ट रखते हैं, जो करना चाहते हैं, पशुओं को सेवा करना चाहते हैं, तो उनके लिए ये फार्म ज़रूरी है, वो कर सकते हैं। और सिर्फ इसके भरोसे मत रहिएगा, कुछ और भी अपना है तो उसको आप करते रहिएगा, उसमें कोई डाउट नहीं है। अब आपका छठवां सवाल आता है, एक लड़के ने पूछा है कि कितने दिनों में होगा। बिल्कुल सवाल सही है कि कितने दिनों में होगा। तो दोस्त ये फरवरी में था और ये मार्च चल रहा है आपका, तो कई जगहों पे तो सेलेक्ट हो चुके हैं लड़के और कई जगहों पे अभी फार्म ही नहीं पड़ा है और फार्म अभी अप्लाई ही नहीं हुआ है। ठीक है, तो अगर आपको पूरा जानकारी चाहिए इसके बारे में कि कहाँ कहाँ नहीं हुआ है, कहाँ कहाँ, तो मैं इसके लिए एक अलग से एक वीडियो बना दूंगा। तो आप मुझे अभी कमेंट बॉक्स में जाइए और कमेंट कीजिएगा कि सर यहाँ से हूँ मैं, यहाँ से हूँ मैं, इस जगह से हूँ मैं, इस ज़िले से हूँ, तो यहाँ पे हुआ है, नहीं हुआ है, हुआ है, नहीं हुआ है, तो मैं आपको बता दूंगा उसको अलग एक वीडियो बना के। ठीक है, कितने दिनों में होगा, तो मेरे मित्र मार्च में ही इसको समापन कर लेना है, ये मार्च तक हो जाएगा, लास्ट डेट यही है। मैंने वैसे पता किया था अपने विभाग में जा कर के वहाँ पे, तो वो बोले हैं कि ये मार्च जो है लास्ट मार्च तक इसको कंप्लीट कर लिया जाएगा। अब बात अगला सवाल है कि पशु विभाग में किससे बात करें। जी हाँ, तो आप पशु विभाग में जाइए, अपने नज़दीकी जो ब्लॉक होता है वहाँ पे जाइए, जहाँ पे पशु विभाग के अधिकारी लोग बैठे होते हैं, डॉक्टर, कंपाउंडर, मतलब जो भी लोग होते हैं वहाँ पे जाइए। और अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है मेरे वीडियो के थ्रू या कहीं से भी आपको समझ नहीं आ रहा है, तो आप वहाँ पे जाइए, जा कर के पूछिए कि सर मैं वैक्सीनेटर बनना चाहता हूँ, मेरा इंटरेस्ट है इस कामों में और मुझे क्या करना होगा। वो सारा कुछ डाउट आपका क्लियर कर देंगे और सब कुछ बता देंगे। अगर मेरे वीडियो से समझ नहीं आ रहा है तो मुझे जहाँ तक लगता है कि मैंने तो वीडियो में सब कुछ बता दिया आपको, इस पर कई मैंने वीडियो बनाया, आपको शायद पता नहीं होगा तो आप सर्च कीजिएगा RkTull तो पता लग जाएगा। और मैंने हर एक क्वेश्चन का आपका आंसर दे चुका हूँ, अगर नहीं समझ में आया तो भी जाकर आप पूछ सकते हैं। अगला सवाल आता है कि सर सहायक या वैक्सीनेटर कितने पद हैं।
तो मैं मेरे मित्र मैं आपको बताऊंगा कि सहायक और वैक्सीनेटर ये दो पद हैं और एक ब्लॉक में जितने भी ग्राम सभा होते हैं, एक ब्लॉक में जितने भी ग्राम सभा होते हैं, तो प्रत्येक ग्राम सभा में सिर्फ और सिर्फ एक वैक्सीनेटर और एक सहायक रखे जाएंगे और इसका चयन पशु विभाग के अधिकारी लोग करेंगे। जो आपके नज़दीकी पशु विभाग के डॉक्टर, कंपाउंडर जो भी होंगे वो लोग इसका चयन करेंगे। और सिर्फ आपका सवाल यही है कि वैक्सीनेटर और सहायक कितने पद है, तो एक वैक्सीनेटर का है और एक सहायक का है। मैं पहले भी अपने वीडियो में एक बार बताया था, दो पद हैं एक ग्राम सभा में, सिर्फ दो पद हैं, ठीक है। तो ये भी आपका यहीं पे ख़त्म हो जाता है। अगला सवाल है कि सर सैलरी है या कैसे है, कितना मिलेगा? तो मेरे दोस्त सैलरी जो है इसमें नहीं है, सैलरी नहीं है, क्योंकि ये स्वरोजगार योजना के अंतर्गत आता है। ये सरकार द्वारा तो है ही, लेकिन ये सरकारी जॉब नहीं है कि आपको सैलरी मिलेगी। आ, सरकारी सरकार के तरफ से है, स्वरोजगार योजना के अंतर्गत है। आप समझ सकते हैं कि स्वरोजगार की, जैसे स्वरोजगार में कोई बिजनेस हो गया, ऐसे ऐसे टॉपिक हैं, इसके साथ साथ आप कुछ भी कर सकते हैं। और इसको साल में आ, तीन चार बार पांच बार जब टीका आता है तो आपको करना है और सैलरी नहीं है इसमें, टीके के हिसाब से आपको पैसे मिलेंगे। इसमें जो वैक्सीनेटर लोग हैं उनको तीन रुपये तीन रुपये टीका का, एक टीका का तीन रुपये मिलेगा और जो सहायक लोग हैं उनको ढाई रुपये मिलेगा। तो सहायक का मतलब यह है कि उनके साथ साथ जो सहायक होते हैं वैक्सीनेटर, मतलब थोड़ा बड़ा लेवल के हैं और जो थोड़ा छोटा लेवल के हैं, ऐसे मतलब बोल सकते हैं, लेकिन दोनों तो इंसान ही है। थोड़ा सा होता है ना वैसे कि एक बड़ा लेवल पे एक छोटा लेवल पे, सीनियर सीनियर जूनियर, बिल्कुल राइट, सीनियर और जूनियर जैसे हैं। तो वैक्सीनेटर का थोड़ा सा ज़्यादा है और सहायक का थोड़ा सा कम है, तो उससे कोई फ़र्क नहीं है, दोनों साथ साथ ही काम करेंगे। और इसकी पूरी ट्रेनिंग आपके पशु विभाग के जो डॉक्टर हैं वही देंगे। अगला सवाल आता है कि सर कितने पद हैं, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, फिर अभी आपको पिछले उसमें बताया है कि एक दो ही पद हैं, एक वैक्सीनेटर का और एक सहायक का। और सैलरी है या कैसे क्या कितना मिलेगा, तो इसको मैंने आपको जवाब दे दिया कि पर टीका तीन रुपये आपको मिलेगा जो वैक्सीनेटर है, और जो सहायक है उनको ढाई रुपये मिलेगा। अगला सवाल आपका आता है कि काम कब से करना है। तो मेरे मित्र जैसे ही आप सेलेक्ट हो जाते हैं, जैसे ही आपको पता लग जाता है कि मेरा हो चुका है, आपको कोई कार्ड वूड या कुछ मिलने वाला है, मिल जाएगा। और आपको जब पता लग जाए कि मैं हो चुका हूँ, तो आप मतलब जब टीका आएगा, सरकार की तरफ से कभी भी आ सकता है, और जब टीका आएगा तो आपको गांव में घूम करके जो भी गाय है भैंस है उनको आपको जाके टीका लगाना है।
यही काम है, बाकी और कुछ काम नहीं है। बाकी अपना दिन अपना जो भी काम है करते रहिएगा। और उम्मीद करता हूं मैं आपसे कि आ, सब कुछ समझ चुके होंगे। जो भी आपका मन में क्वेश्चन था मैंने पूरा बताने की कोशिश की है और आप समझ चुके होंगे। अगर समझ चुके हैं तो एक वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस तरह के अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। जो नीचे आपको रेड कलर की लाल कलर का सब्सक्राइब लिखा हुआ है उसको दबाइए और उसके बाद से एक घंटी का निशान आएगा, उसको भी आप दबा, उसको आल पे दबा दीजिएगा ताकि मैं कोई भी वीडियो बनाऊंगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मैंने सब कुछ डाउट आपका क्लियर कर दिया है। शुभकामनाएं हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा पोस्ट पा जाएं, अच्छी बात है। अगर अच्छे लेवल पे पहुंच जाएं तो और अच्छी बात है। और एक छोटे से ही इंसान बड़ा बनता है, आप आपको भी पता है कि छोटा से ही छोटा करते करते इंसान बड़ा बनता है। तो इसको आप छोटा या बड़ा ना समझ करके इसको करना स्टार्ट कीजिए और अपने नज़दीकी पशु विभाग में जा कर के डॉक्टर से बात कीजिए। मुझसे ज़्यादा बेटर आपको वो बताएंगे, क्योंकि मैं भी तो इन्फॉर्मेशन ले करके फिर मैं आपको बताता हूँ। तो उम्मीद अच्छा यही रहेगा कि आप जा कर के डॉक्टर से मिलें और जा कर के उनसे बात करें। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय, जय हिंद।